Medical Pathshala.
Hello friends, आज हम आज की वीडियो में हम weight gain के बारे में बात करेंगे कि weight gain कैसे करें। बहुत से लोग बहुत ही कोशिश करते हैं, बहुत सारा खाना खाते हैं और फिर भी वेट नहीं गेन हो रहा होता है, और बहुत से लोगों की डाइट ही ऐसी होती है कि weight gain नहीं होता। तो weight gain कैसे करेंगे ये हम इसमें डिस्कस करेंगे। इसकी बहुत सारे कॉजेज़ यानी कि वजहें हो सकती हैं, कारण हो सकते हैं वेट बढ़ाने ना बढ़ने के। जैसे कि हो सकता है थायराइड हार्मोन बढ़ा हुआ है, थायरॉक्सिन बढ़ा हुआ है, कॉर्टिसोल हार्मोन घटा हुआ है, या फिर कह लें कि डायबिटीज़ मेलाइटस बहुत ही अनकंट्रोल्ड है, या माल एब्जॉर्प्शन है, यानी कि पेट में जो है आप जो खा रहे हैं वो डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा, हज़म ही नहीं हो रहा, एब्जॉर्प्शन ही नहीं हो रहा है, या फिर सीलियक डिजीज़ है, या कह लें कि स्ट्रेस है कोई जिसकी वजह से आप जो है खाना नहीं खा रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये चीज़ें जो है, जो वजह है वो ख़त्म करना पड़ेगी। अगर ये सब होने के बावजूद भी नॉर्मल है सब कुछ, यानी कि मैं कह रहा हूँ कि जो बातें भी की मैंने ये सब नॉर्मल हैं, यानी सब नॉर्मल है, आप ठीक है, फिट हैं, लेकिन वेट फिर भी नहीं गेन हो रहा है, क्योंकि ऐसा हो सकता है को कुछ और वजहें हो सकती हैं। जैसे कि एक ऐसा होता है कि कुछ लोगों की टेंडेंसी यानी कैपेसिटी ही ऐसी होती है कि weight gain नहीं होता है। जैसे कि कुछ लोगों के फैमिली में ऐसा चलता हो, होता है कि सब पतले ही होते हैं, लिन थिन होते हैं। ये इसलिए होता है क्योंकि उनका जो प्रोटीन और फैट बनाने की जो टेंडेंसी यानी कैपेसिटी है बॉडी की वो कम है, इसीलिए ऐसा हो रहा है। इसको बोलते हैं हाइपोप्लास्टिक बॉडी। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डाइट ही नहीं ले रहे हैं, कैलोरीज कम ले रहे हैं, जो डाइट लेना चाहिए जिससे वज़न बढ़ता है, कैलोरीज जिनमें ज़्यादा होती हैं वो कम ले रहे हैं, उसकी वजह से भी वज़न जो है नहीं बढ़ेगा। तो डाइट भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर हो सकता है। और कभी-कभार ऐसा होता है कि डाइट तो ले रहे हैं लेकिन आप एक्टिविटी ज़्यादा कर रहे हैं। जैसे कि मान लिया आपने डाइट जो ली, आपने एक्टिविटी उससे ज़्यादा कर दी, काम ज़्यादा कर रहे हैं, दौड़ भाग ज़्यादा कर रहे हैं, खाना उतना नहीं ले पा रहे हैं, तो वज़न घटेगा बढ़ने के बजाय, क्योंकि जो डिमांड है और सप्लाई आप कम दे रहे हैं, बॉडी की डिमांड को सप्लाई कम दे रहे हैं। इसीलिए मैं हम आपको एक डाइट प्लान ऐसा बताएंगे जिसके ज़रिए जो है हम weight gain आसानी से कर सकते हैं। weight gain करना बहुत ही आसान है, मुश्किल नहीं है, लेकिन यह है कि पता चल जाए कोई ऐसी बीमारी तो नहीं है जिसकी वजह से वज़न नहीं बढ़ रहा है। सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या लेना है हमें। क्या है, अच्छा वाला कोलेस्ट्रॉल, सॉरी अच्छा वाला जो है ना कोलेस्ट्रॉल, हाँ फैट लेना है। तो एच डी एल जिसको बोलते हैं, हाँ, ताकि जो एल डी एल होता है वो नुकसानदायक होता है, बॉडी में ज़्यादा बढ़ जाएगा तो अच्छा वाला ऐसा फैट लें जो फ़ायदेमंद हो बॉडी को और weight gain भी कराए। जैसे कि जो भी ड्राई फ्रूट्स हैं और मूंगफली सबसे पहले हम बात करेंगे। मूंगफली जो होती है ना, उसका दाना खाएँ या फिर आप इसको बेहतर होगा कि इसको ब्रेड पे इसका जो वो आता है पीनट बटर, पीनट बटर को अगर ले लेंगे वो बहुत ज़्यादा काम करेगा, क्योंकि वो ज़्यादा अमाउंट में आप खा सकेंगे बनिस्बत उस दा मूंगफली के दाने के खाने के आ, उसके कंपैरिजन में, ठीक है। अब जो ड्राई फ्रूट्स हैं जैसे अखरोट है, काजू है, बादाम है, ऑलिव ऑयल है, जैतून का तेल है जैसे जिसको बोलते हैं, सरसों का तेल है, आप इसके पराठे बना के खा सकते हैं सुबह में नाश्ते में, ठीक है। पूड़ी है, पनीर खाएं ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। रोटी ज़्यादा खाना शुरू कर दें। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो बचपन से ही खाना जो है खाने की उनकी आदत ही नहीं है, मतलब थोड़ा सा खाया, एक एक रोटी खाई पेट भर गया, वो आदत ही ऐसी बना रखी है। तो वो आदत उनको बदलनी होगी, धीरे धीरे करके अपनी खुराक यानी कि जो डाइट है वो बढ़ानी पड़ेगी। ज़्यादा से ज़्यादा रोटी खाएं, रोटी बहुत ज़्यादा खाएं। और दूसरी चीज़ चावल, चावल में बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है, चावल आप ज़्यादा से ज़्यादा खाने की कोशिश करें। ये weight gain की बातें करी जा रही हैं, ठीक है। और एग्स खाएं, अंडे खाएं ज़्यादा से ज़्यादा। अंडा अंडा जो है उसके अंदर जो जर्दी होती है, येलो पार्ट होता है, वो भी साथ में खाएं। आपको weight gain करना है, उसमें फ़ैट बहुत अच्छी मात्रा में होता है और अंडे में ओवरऑल प्रोटीन भी बहुत अच्छा होता है, आपकी मसल भी बिल्डअप होगी इससे। चिकन खाएं, मटन खाएं, जो भी ये नॉन वेज है इनसे ज़्यादा weight gain होगा, ठीक है। अब जैसे अब हम एक उसमें बता दें ब्रेकफास्ट में आप क्या ले लें। ब्रेकफास्ट में आप सुबह उठे तो सबसे पहले आप मिल्क लीजिए, मिल्क लें, अंडा खाएं और केला खाएं, हो सके तो दलिया खाएं, ठीक है। इन सब में से आप कुछ ले सकते हैं या फिर सारी चीज़ें ले सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। जैसे आप जल्दी अगर सुबह में उठ जाएंगे, अगर सुबह में आप छः बजे उठ रहे हैं तो सबसे पहले आप ले लें मिल्क ले लें, अंडा ले लें या फिर केला ले लें। फिर दो घंटा के बाद फिर आप दलिया ले लें, ठीक है, अंडा ले लें। अगर उधर केला लिया है तो उधर अंडा ले लें, इस तरह से कर सकते हैं। और क्या कर सकते हैं, पराठा ले सकते हैं, पराठा आलू का पराठा ले लें या फिर सिंपल पराठा खाएं तो पराठे से भी weight gain होगा। लेकिन जो ऑयल है वो सरसों का यूज़ करें, प्योर जो होता है नेचुरल, ठीक है। आलू खाएं, पोटैटो, पोटैटो को उबाल कर खाएं आप, सुबह में उबाल लें या फिर दोपहर, अगर ये मान लिया आपने इतना सुबह में खा लिया तो आप खा नहीं पाएंगे, तो आप क्या करें, फिर दोपहर में आप खाना खाएंगे बारह से एक के बीच या दो बजे तक, तो उधर चार बजे के करीब जो है आप आलू को खाएं उबाल के। आलू भी बहुत ज़्यादा weight gain कराने में मदद करता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हो गई। पनीर भी ज़्यादा से ज़्यादा खा लें किसी भी टाइम निकाल करके, और ड्राई फ्रूट भी खा लिया करें बीच बीच में जो टाइम मिलता है। इसके साथ साथ आपको एक्सरसाइज भी करने की ज़रूरत है। ऐसा ना सोचें कि सिर्फ खाते रहेंगे तो अच्छी बॉडी बन जाएगी यानी कि weight gain हो जाएगा, वो लेजीनेस पैदा हो जाएगी, डाइजेशन भी नहीं सही होगा। तो आपको एक्सरसाइज भी करने की ज़रूरत है। साथ में हल्की एक्सरसाइज करें, अगर हो सकता है तो जिम ज्वाइन कर लें।
जिम जाने से क्या होगा कि एक आपका शेड्यूल अच्छा बन जाता है, एक लय में आप काम करते हैं, बॉडी पे स्ट्रेस डालते हैं, उसी हिसाब से भूख लगती है और आप डाइट लेते हैं, ठीक है, तो फिर ज़्यादा बॉडी जो है ग्रो करेगी। अगर नहीं जिम जा रहे हैं तो एक्सरसाइज ज़रूर करें, हल्की फुल्की एक्सरसाइज आप देख सकते हैं, कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, साइकिलिंग कर सकते हैं, रनिंग कर सकते हैं, लेकिन एक नॉर्मल वे में अच्छी तरह से करें ताकि डाइजेशन अच्छा बना रहे, बॉडी एक्टिव रहे, माइंड एक्टिव रहे और स्ट्रेस जो है ना वो बिल्कुल दिमाग में ना रखें। स्ट्रेस बहुत बड़ा एक फैक्टर है जो रोकता है हमारी हेल्थ को अच्छा बनाने में। और अब जो है खाना खाते हैं, जो शाम का खाने की बात आ गई, शाम के खाने में भी आप खा लें इसी तरह की चीज़ें जिसमें कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा है, ठीक है, आलू है, चावल है, हाँ, दाल भी ज़रूर खाएं, दाल जो है प्रोटीन रहेगा, प्रोटीन भी की भी ज़रूरत है, बॉडी मसल्स की भी ग्रोथ होना चाहिए। तो आ, क्या करें कि स्ट्रेस को कम रखें। रात में सोने से पहले एक गिलास दूध फिर पीना है आपको, लेकिन दूध क्या करें, इसको थोड़ा और हेल्दी बना दें, इसमें और ज़्यादा एच डी एल यानी कि हाई डेंसिटी लाइपोप्रोटीन जो अच्छा वाला है वो ऐसे ऐड करें जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं तीन चार तरीके के, जैसे अखरोट है, बादाम है, काजू है, ठीक है, पिस्ता है, इन सब चीज़ों को कद्दूकस कर लें या फिर मिक्सर मशीन में जो है उसको वो कर दें, चला करके दूध में मिला लें। तो दूध में इस तरह का जो ड्राई फ्रूट वाला मिल्क है, इसमें हो सके तो एक चीज़ और ऐड कर दें आप, इसमें आप अगर खजूर ऐड कर देंगे, जो खजूर होता है अच्छा वाला ले, कीमिया वाला ले सकते हैं या फिर और कोई वैरायटी है, तो खजूर भी तीन चार डाल दें उसके अंदर, वो सारा मिक्स करके जब आप उसको खाएंगे ना तो डेली आदत आपको बनानी है सोने से पहले एक गिलास दूध ड्राई फ्रूट वाला। ये करने से weight gain बहुत तेज़ी से गेन होगा। ये सारी चीज़ें जो हैं अगर आप फॉलो कर लेंगे, मुश्किल से आपको 10 से 15 दिन लगेंगे, weight gain होगा, 100% होगा। अगर कोई बीमारी नहीं है तो, अगर कोई बीमारी है तो उसका पहले इलाज कराएं, डॉक्टर को दिखाएं, अपने नज़दीकी डॉक्टर को दिखा दें, कहीं कोई बीमारी तो नहीं है पेट में, डाइजेशन ख़राब तो नहीं है, या कोई स्ट्रेस तो नहीं है, थायराइड तो नहीं बढ़ा हुआ है, कॉर्टिसोल तो नहीं घटा हुआ है। ये सारे हार्मोन्स का चेकअप कराना भी ज़रूरी होता है। Thank you.